नमस्कार मैं मुस्कान शर्मा और आप देख रहे हैं All India News Today देश विदेश की ताजा खबरों को देखने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और जादा खबरों से रूबरू होने के लिए हमारे चैनल पर विजिट कीजिए और विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट AllIndia News.Today पर जैहिन जैभाल लगवग 18-20 वरसे जो घर में अकेली अर्दनंग आवस्ता में नहा रही थी तो जबरन उसके घर में घुश के आब अधरता पूर्वबात करने लगया और अशलील गंदी गंदी गाली देते हुए हैं अगर कल तक मागान खाली नहीं कराए तो तुम पर 45 लोगों के घरों को बुल्डोजर से गिरा देंगी मोटी प्रोग्राम के वरसो बसे जी एस के जमीन पर 1980 में इंद्रा आवास बना अगर आवास बना तो वन अधिकारी अब क्यों नहीं रोके 45 मागान जो कि 70 वरसों से जी एस जमीन पर बसे हुए हैं आद उनको बिना नोटिस जारी के कैसे उजार सकते हैं उजारने की बात तो दूर है मुहार की सभी मैलाओं का कहना है कि हमारे घर में मना करने पर कैसे जबरन गुश सकते हैं और घुसकर हमारे साथ अवद्रता पूर्वक बात करने को उनको किसने का इसी भी रोद में सभी ग्राम की मैलाओं पुरुश मोती पुर्वन जेडियल पर धरना पर दरसन करने लगे धरना पर दरसन से आवा गवन बंद होने मही पुरुआ तहसील के उब जिला दिखारी स्री ग्यान प्रकास्तर पाठी मोती पुर्थाने के सिपाई और तरोगा आकर मोके पर धरने पर बैटे महिला से वारतलाप की बात करते समय पूब जिला दिखार इस्री ग्यान प्रकास्तर पार्टी ने सभी को अस्वासन दिया कि इस गटना के संबन्द में हम बारीकी से चांस कराएंगे ओल इंडिया नियूस टुड़े के साथ राज जिनारायर तीवारी की रिपोर्ट कि इदा लुटिस प्रकास्तर यह सब्सक्राइब। है इस अगर जाच में सही प्राइल कारवाही होगी। और जो चांस हो जाएगी है आपको पहले प्रमीष में की तभी है नहीं प्राइब। बाइब आने जाखन देते हैं। कोड़ां वह सकार्ट लाइं करता फिर गुजा रही हैं और ही यहां पुलाए आप इस्टाइप आप आपि अजारा भुट लाई गजा काना दो यहां पुलाई है आपको बना भी दिया है तोड़े जाश होगी आपको बताया जाया कि आपको बना भी दिया है तोड़े जाश होगी होगी कि जब हो और जले पाणिया दोग्दा कर दोगार केशीमराज देते का तोड़ा में जाने everywhere और चाहती हैं याड़े धाया कि यहां मगारे अगर चैनली में जाएंएजे औरल ड़की पहा depois अग्मीर को मारते हैं कि अग्रेवां पता है जो भी पूरा होगा कारवाई होगी, हर चीज का यही विशा है कि जाच हो जाच हो जाच हो जाच हो जाच के ओपर कारवाई हो अग्रेवाई हो जाच करता हूं जाच हो जाच करता हूं और बनकर्मियों का बनकर्मियों का जो आतंक है इसे आप रूब रूब वाकिप भी हैं और आप उनके बारे में क्या कहना चाते हैं ने इस खुले आम गुंड़ई है और यह जाती है गरीब लोगों का यह आज से नहीं कम से कम 40 बर्स से तो मैं देख रहा हूं इनको मैं यहां पढ़ता था तब कोई सिलाई का काम करता है तो चाए बनाता है पूइ खल बेशता है कोई साइकिर रिपियर का करता है यह जो आज की घटना हुई है इसमें आप क्या कहना चाहते आज की घटना में कल हुई गउने यह रही हर इसके खिलाफ हम लोग बड़े से बड़ा अंदोलन करेंगे और किसी भी कीमत पर अगर परसाशन जनता से टकराएगा तो उसका परड़ाम गंभीर होगा और पूरी ज्ले के समाजवाधी पाटी और हमारे राष्टिय अधेज अखिलेस यादो अजन ने कर करके और और यहां पर लगलाएगे लड़ेंगे यह भारती कि यह या करीबों को मारो नो दे नहीं सकते इंसाफ यह दे नहीं सकते किसी को तो जो विचारी धोड़ा अब होना चाहिए और इनके उपर जो है लगना चाहिए पूरा का पूरा पूरा पास को एक्ट लगना चाहिए या मतलब है किसी को नहाते हुए देखना यह भी एक दफा है 354 बनता है इसमें और तोड़ फोड़ किया है यह तूट तो यह राहजनी है दकैती है ऐसे ले ने यह राहजनी है दकैती है तीन गिरा दिया यहाँ पर यह किनका नाम है उसका लड़की को नहांते हुए असरीलता किया है लोगों ने उसको अधे कपड़े में थी वह उसको कपड़े नहीं बदलने दिया यह जुल्म है अचार है और मैं यह आपके वीशो हजार राग में लेकर के खिराव करना है यह है तो प्षालब में किसोरी नाजबी है यह जितने भी जमीने हैं यह किंद्रा आवास है और यह पट्टे की जमीन हैं और बाकी का यह सब जितने भी है जीयस की जमीन इस साइड में जो मैं आपको वीडियो में दर्सार आओं यह बनी हुई मकान जो है जीयस के जमीन में है और यह इंद्रा आवास जो मिला हुआ है जो गरीबों को सरकार से मुहाया कराया गया था वो चीजे हैं इसके बावज के कल के कल खाली करें और बताइए यह जो पक्के मकान उनको कौन सा थोटी मिल गया है जो पक्के मकान को तोड़ने की वो साजी सरच रहा है और साजी सरच भी रहा है तो नोटीस नहीं है नोटीस बिना नोटीस के कैसे कर सकते हैं यह साइड उनको कानून में रहते हुए का उनका तरवा मालूम नहीं है और किस तरीके से लोगों को उजाड़ना चाहिए और किस तरीके से क्या कहना चाहिए उनको साथ मालूम नहीं है और अभी मैं प्रसासन से आउगत करना चाहता हूं कि यह जो बनकर्मी इतना ग्रामीडों को परसान कर रखे हैं उनका सभीयों का क जाड़ेंगे तो हम यहाँ पर जो मेन रोड है इस पर धरने बैठेंगे और धरना बैठने के बाद अगर जो प्रसासन हमारी बात नहीं सुनती है तो हम आगे तक जाएंगे मोदी योगी तक जाएंगे और हम अपने हक के लिए लड़ेंगे यहाँ पड़ी वर्शों जो यहाँ पर बन विभाग की जमीन है और इसके बीच में जो है उस साइड में नाला है नाला के बाद ये बन विभाग की जमीन है और इधर जितनी भी है सब जीयस की जमीन है जिसमें ये ग्रामरिवासी जो बसे हुए हैं 50-100 वर्सों से और ये जो पॉल दीख रहा है ये पॉल के उस पार तक अभी तो पूरा जं यहां आगे नाला है और मैं आउगत कराना चाहता हूं कि यह जो यह नाला है नाला के उस पार ही बन विवाकी जमीन है इधर जो है यह जीएस की जमीन है और इसके बावजूद यहां पे लोग 50 सालों से रह रहा रहे हैं फिर भी यह लोग को उजाड़ने का करने का यह देख यह सब इनके अत्याचार बन विवाक कर्मियों का अत्याचार जो है काफी बढ़ चुका है